Hello and welcome to World Affairs, मैं हूं Prashant Dhawan. देखिए, हाल ही में रशिया ने ऑफर किया है भारत को Oxygen और Remdesivir इंजेक्शंस। नाउ ये एक बहुत अच्छा जेस्चर है फ्रॉम रशिया। अब मैं यहाँ पे एक बात भी आपको ये बताना चाहूँगा, आप नोटिस करेंगे कि पिछले 10 साल में रशिया ने काफ़ी हेल्प करी है चाइना की, प्रॉपर एक पार्टनरशिप फॉर्ज करी है विद चाइना। पाकिस्तान को वेपन्स बेचे हैं। जब इंडिया चाइना का स्टैंड ऑफ चल रहा था तब काफ़ी हद तक एक न्यूट्रल पोजीशन रखी। तब भी हम देखते हैं कि ज़्यादातर जो इंडियंस हैं वो ओपनली कहते हैं कि वो ज़्यादा ट्रस्ट करते हैं रशिया को कंपेयर टू यूएसए। और इसका एक प्रॉपर रीज़न भी है। रीज़न ये है कि यूएस की जो ओवरऑल फॉरेन पॉलिसी है इंडिया की तरफ वो बहुत पॉजिटिव है, मगर जब बात आती है क्रूशल टाइम की, जब बात आती है क्रिटिकल टाइम की, जब उनकी हेल्प चाहिए होती है, तब काफ़ी बार उनका जो एटीट्यूड है बहुत अजीब सा रहता है। इसलिए इंडिया में जो थिंक टैंक्स है, जो जनरल पब्लिक है, उनका हमेशा एक सस्पिशन रहता है यूएस की तरफ। अब फॉर एग्जाम्पल आज के समय आप अगर देखो तो भारत में लगातार कोविड नाइन्टीन के केसेस बढ़ रहे हैं। रिपोर्ट यहाँ पे सामने आई है कि ओवरऑल इंडिया बहुत ही जल्द यूएसए को ओवरटेक कर देगा in terms of COVID nineteen cases. यहाँ पे आप अगर देखोगे अभी इंडिया में आप कह सकते हैं 50% केसेस है जितने यूएस में हैं। इसका एक रीज़न यहाँ पर यह भी है कि टेस्टिंग हमारे यहाँ यूएस के मुकाबले थोड़ी सी कम हुई है, और जिस तरीके से हमारे यहाँ केसेस बढ़ रहे हैं रोज़ 2.5 लाख 3 लाख, कोई बड़ी बात नहीं है कि आने वाले कुछ एक दो महीने में या फिर इवन 4-5 महीने में इंडिया एक्चुअली नंबर 1 यहाँ पे रैंक पे पहुँच जाए। ना ऐसे टाइम में इंडिया को चाहिए क्या? हमें चाहिए प्राइमरली 3 चीज़ें, मेडिसिन, Oxygen सिलेंडर्स और उसके अलावा वैक्सीन्स। वैक्सीन्स देखो हम खुद मैन्युफैक्चर कर सकते हैं, मगर प्रॉब्लम यहाँ पर यह है कि एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रॉ मटेरियल है वो हमको चाहिए यूएस से इंडिया में वैक्सीन मैन्युफैक्चर करने के लिए। हमारे यहाँ भी वो रॉ मटेरियल है, हम उसको प्रोड्यूस करते हैं, मगर यूएस उसका एक बहुत बड़ा प्रोड्यूसर है। तो अगर यूएस वो रॉ मटेरियल हमको एक्सपोर्ट कर देता, हमको बेच देता, तो हम लोग एक्चुअली ज़्यादा वैक्सीन आज के समय बना रहे होते। अब यूएस आज के समय क्या कर रहा है कि जो वो रॉ मटेरियल है उसका एक्सपोर्ट इन्होंने कर दिया है ब्लॉक, किसी भी कंट्री को ये रॉ मटेरियल ये एक्सपोर्ट नहीं कर रहे। अब इसकी वजह से इंडिया की जो वैक्सीन प्रोडक्शन कैपेसिटी है ये काफ़ी हद तक कम हो गई है। इस टॉपिक पर बाय the way मैंने एक अलग से वीडियो भी बनाई है कि किस तरीके से सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया और वेरियस और जो कंपनीज हैं इन्होंने लिटरली पर्सनल लेवल पर ट्विटर पे गुहार लगाई थी बाइडन को कि प्लीज़ आप जो रॉ मटेरियल है वैक्सीन के लिए ये एक्सपोर्ट करने की अनुमति दे दीजिए यूएस कंपनीज को। मगर अभी तक जो बाइडन ने इस पर कोई कॉमेंट करी नहीं है। यूएस गवर्नमेंट से पूछा जाता है तो उनके स्पोक्समैन यहाँ पर ये कहते हैं, बहुत ही गंदा जवाब यहाँ पर उनसे ये मिलता है कि पहले हमारे जो नागरिक हैं उन्हें हम वैक्सीनेट करेंगे, उसके बाद जो सेकंड प्राथमिकता है वो है बाकी दुनिया की। माइंड you, यहाँ पे सिर्फ इंडियंस की हम बात नहीं कर रहे, जो यहाँ पे रॉ मटेरियल इनको एक्सपोर्ट करना है ये पूरी दुनिया को एक्सपोर्ट होगा और इंडिया भी जो वैक्सीन बनाएगा ये पूरी दुनिया को जाएगी। तो ये जो इनका स्टांस है यहाँ पे कि Americans need to be inoculated first having been hit the hardest by the pandemic, ये बड़ा एक अजीब सा स्टांस है। और इससे एक्चुअली यूएस की जो एक इमेज है, एक सेल्फिश कंट्री की, एक अनरिलायबल कंट्री की, ये और ज़रा मजबूत होती है। नाउ अब ऐसे टाइम में रशिया ने क्लेवरली देखो एक बहुत ही अच्छा स्टेप चला है जिससे इंडिया में इनकी जो गुडविल है ये वापस इंप्रूव होगी। इसका मतलब ये कहीं से ये मत समझ लेना कि रशिया वापस हमारा स्ट्रेटेजिक पार्टनर बन गया है, यूएस से बड़ा स्ट्रेटेजिक पार्टनर कॉम का सा ओवरराइड हो गया है, नहीं। यूएस आज भी इंडिया के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्टनर है, मगर रशिया यहाँ पर बहुत सारी गुडविल अर्न कर लेगा इंडियन पब्लिक की अपने जेस्चर से। रशिया ने इतने ख़राब टाइम में यहाँ पे ऑफर किया है Oxygen, Remdesivir इंजेक्शंस और, और मोस्ट प्रॉब्ली जो इसकी शिपमेंट है ये भारत को मिल जाएगी विद इन फिफ्टीन डेज। और जो ये Remdesivir के इंजेक्शन है कितने प्रोवाइड कर सकते हैं रशिया की तरफ से, देखो रिपोर्ट ये सामने आई है, ये ऑफर कर रहे हैं तीन लाख से लेकर चार लाख इंजेक्शंस। ये फ्री नहीं होंगे। आज के समय देखो कोविड नाइन्टीन के युग में फ्री बहुत कम मिल रहा है। अगर आपको कोई बेच भी रहा है तो वो भी बहुत बड़ी बात है। कंट्रीज आज के समय एक्चुअली एक्सपोर्ट को भी ब्लॉक करके बैठी हुई है, तो अगर कोई बेच भी रहा है यहाँ पे, वो भी अपने आप में एक उदारता है। तो रशिया यहाँ पे तीन लाख से लेकर चार लाख इंजेक्शन हर हफ्ते इंडिया को कर सकता है प्रोवाइड, और एक्चुअली जो ये नंबर्स है ये इंक्रीज भी कर सकते हैं। इससे मैं आपको ये बता दूं, लाखों इंडियंस की जान बच सकती है और ये एक बहुत पॉजिटिव स्टेप है बाय रशिया। इसके अलावा ये लोग ये भी कह रहे हैं कि भारत में जो Oxygen सप्लाई है, अभी के लिए देखो हम मान के चल रहे हैं कि भारत में जो Oxygen की नीड है ये होने वाली है सात हज़ार आठ सौ मैट्रिक टन। हम लोग अभी जो Oxygen प्रोड्यूस कर रहे हैं ये है रफली सेवन थाउजेंड मैट्रिक टन के आसपास, और ये भी हम बहुत ही मुश्किल से प्रोड्यूस कर पा रहे हैं। कई हमारी जो कंपनीज़ हैं, टाटा ग्रुप, रिलायंस, कई और कंपनीज हैं, इन्होंने अपनी जो प्रोडक्शन है ये चेंज कर दी है। ज़्यादातर जो अपनी फैक्ट्रीज में ये प्रोड्यूस करते रहे Oxygen फॉर इंडस्ट्रियल यूज़, अब ये प्रोड्यूस कर रहे हैं फॉर मेडिकल यूज़। तो इंडिया की जो नीड है हम ऑलमोस्ट इंडिया में ही इसको मीट कर रहे हैं, मगर थोड़ी सी कमी यहाँ पे महसूस की जा रही है। और उसके अलावा देखो Oxygen एक ऐसी चीज़ है जो हमेशा आप चाहेंगे कि सरप्लस में हो। Oxygen की कमी जिस देश में होगी या फिर कमी भी सही वर्ड नहीं है, जितनी डिमांड है उतनी ही सप्लाई होती है अगर, तो Oxygen सिलेंडर्स की जो ब्लैक मार्केटिंग है वो भी देखी जाएगी, जो इसके प्राइसेस हैं ये भी काफ़ी हद तक बढ़ जाएंगे। तो हमेशा जो नीड है Oxygen की उससे ज़्यादा Oxygen की सप्लाई होनी चाहिए किसी भी कंट्री में। तो इंडिया की कोशिश यहाँ पर यही होगी कि इवेंचुअली आठ हज़ार से लेकर नौ हज़ार मैट्रिक टन हम Oxygen प्रोड्यूस कर पाएँ। तो रशिया यहाँ पे आगे आया है, ये कह रहे हैं कि हम वेरियस तरीके से हेल्प कर सकते हैं, हम सेटअप कर सकते हैं oxygen production plants in India, हम क्रायोजेनिक कंटेनर्स एक्सपोर्ट कर सकते हैं टू इंडिया, जिससे इंडिया में जो भी Oxygen ये लोग प्रोड्यूस कर रहे हैं इसको आसानी से ये ट्रांसपोर्ट कर पाए। आपको पता होगा हाल ही में टाटा ग्रुप ने डिसाइड किया है कि चौबीस क्रायोजेनिक कंटेनर्स ये इंपोर्ट करेंगे इंडिया में। तो कंटेनर्स भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है, रशिया यहाँ पर भी हेल्प करने को तैयार है। उसके अलावा इन्होंने यहाँ पर ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात ये भी बोली है कि जो इनकी स्पुतनिक वी वैक्सीन है ये भी बहुत जल्द ये इंडिया को कर देंगे एक्सपोर्ट। हालांकि थोड़ा सा भी टाइम लगेगा, बात चल रही है कि मोस्ट प्रॉब्ली मई 2021 के अंत में इंडिया को मिल पाएगी रशिया की स्पुतनिक वी कोविड नाइन्टीन वैक्सीन। मगर आप अगर कंपेयर करोगे इसको यूएस वैक्सीन से, अब यहाँ पे आप पूछेंगे कितनी अजीब बात है, हाल ही में क्वाड का समिट हुआ था, वहाँ पे बात चल रही थी कि यूएस एक्चुअली लोन देगा इंडियन कंपनीज को, हम यहाँ पर बनाएंगे वैक्सीन्स, जॉनसन एंड जॉनसन की वैक्सीन बननी थी, उस सब का क्या हुआ? देखिए वो प्लान अपनी जगह अभी भी बना हुआ है, मगर थोड़ा सा लेट होगा। जो जॉनसन एंड जॉनसन की वैक्सीन्स हैं ये एक्चुअली इंडिया में पहले इंपोर्ट होगी थोड़ी सी जुलाई के आसपास, फिर जुलाई के बाद ये इंडिया में मैन्युफैक्चर होनी भी स्टार्ट हो जाएगी। तो इंडिया यूएस मिलके काम करेंगे। चाइना ने भी यहाँ पर यह कहा है कि हम इंडिया की हेल्प करने को तैयार हैं, हालांकि मोस्ट प्रॉब्ली वो एक्चुअली में हेल्प करेंगे नहीं क्योंकि रिलेशंस काफ़ी ख़राब है। मगर चाइना के अलावा आप अगर देखें तो यूरोपियन यूनियन ने बढ़ चढ़ के यहाँ पर यह कहा है कि हम एक्सप्रेस करते हैं solidarity with the Indian people, और कोई भी आपको नीड चाहिए, इस वक्त आपको Oxygen में हेल्प चाहिए, किसी और डिपार्टमेंट में हेल्प चाहिए, तो हम यहाँ पे आपकी हेल्प करेंगे। और एक्चुअली इंडिया बहुत ही जल्द Oxygen जनरेशन प्लांट्स का जो इक्विपमेंट है ये डायरेक्टली इंपोर्ट करेगा फ्रॉम जर्मनी। ये भी हो सकता है कि इसको सीधा हम एयरलिफ्ट कर ले। ऑलरेडी अगर हम देखें तो एयरफोर्स का हम बहुत यूज़ कर रहे हैं भारत में एयरलिफ्ट करने के लिए कंटेनर्स को और क्रायोजेनिक सिलेंडर्स को। तो बहुत ही जल्द Oxygen जनरेशन प्लांट्स और कंटेनर्स ये आने वाले हैं फ्रॉम जर्मनी। इससे मेरा मानना है कि काफ़ी आसान हो जाएगा इंडिया में Oxygen प्रोड्यूस करना। ये भी पॉसिबिलिटी है एक्चुअली कि इंडिया इस Oxygen वाले एपिसोड से इतना सीखे कि इंडिया एक्चुअली आने वाले कुछ महीनों में इतना Oxygen प्रोड्यूस करे कि हम एक टाइम पे एक्सपोर्ट कर रहे हो Oxygen साउथ एशिया की बाकी कंट्रीज को। It can very much happen. Now Germany यहाँ पे हेल्प कर रहा है, ऑब्वियस सी बात है, फ्रांस यहाँ पे पीछे नहीं रहेगा। और यहाँ पे आप देखिए इमैनुअल मैक्रों ने कितनी एक कंपैशनेट स्टेटमेंट दी है इंडियन पब्लिक को। ये यहाँ पर कह रहे हैं, इमैनुअल मैक्रों की एक स्टेटमेंट है, I want to send a message of solidarity to the Indian people facing a resurgence of COVID-19 cases. France is with you in this struggle which spares no one. We stand ready to provide our support. और मोस्ट प्रोबेबली फ्रांस से भी आप देखेंगे कि इन द फ्यूचर Oxygen या फिर और टाइप की जो हेल्प है ये इंडिया रिसीव करेगा। तो ये एक जेस्चर होता है, इससे रिलेशंस बिल्ड होते हैं, इससे गुडविल बिल्ड होती है। और फाइनली यहाँ पे मैं ऐड कर दूं कि आप किसी भी एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, चाहे UPSC, SSC, bank, railways, any examination, simply जाओ Unacademy की वेबसाइट पर, क्लिक करो एग्जाम पे। फॉर एग्जांपल आपको अगर प्रिपेयर करना है फॉर सीडीएस, यहाँ पे क्लिक करो गेट Subscription और यहाँ पे आप परचेज कर सकते हैं कोर्स। आप 12 मंथ का कोर्स भी परचेज कर सकते हैं, पर मंथ इसकी कॉस्ट आएगी सेवन थर्टी थ्री रुपीज़, मगर ये प्राइस भी पे मत कर देना। यूज़ करिए यहाँ पर कोड PD10 और जी हाँ, यहाँ पे आपको मिलेगा ten percent discount. The course will cost you just six sixty rupees for twelve months. तो इसी तरीके से हर कोर्स में आपको मिलेगा discount once you use the code PD10. So use the code PD10 and save money. इसी नोट के साथ ये वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.